तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू की पूड़ियों की रेसिपी, जिन्हें आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी बना सकते हैं। साथ ही आप इन्हें चटनी, अचार या फिर चाय के साथ भी खा सकते हैं। ये पूड़ियाँ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और यदि आप इन्हें इस तरीके से बनाएँगे तो हर एक पूड़ी फूली फूली बनेगी। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। तो आलू की पूड़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो आलू लिए हैं। आलूओं को हमने उबाल लिया है। अब हम इनको छील लेते हैं। तो इसी तरीके से हम दोनों आलू को अच्छे से छील लेंगे। तो आलूओं को मैंने छील लिया है। अब हम इनको बड़े बड़े टुकड़ों में काट लेते हैं। इस तरह से, इसी तरीके से हम दोनों आलूओं को बड़े बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। तो आलूओं को हमने काट लिया है। अब हम इन्हें साइड में रख देते हैं और इनके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो जिसके लिए हमने जार लिया है और अब हम जार में डालेंगे एक इंच अदरक, जिसे हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही इसमें डालेंगे हम छः से सात लहसुन की कलियाँ। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। जीरे का स्वाद पूड़ियों में बहुत अच्छा आता है। अब हम इनको पीस लेते हैं। तो अदरक, लहसुन, हरी मिर्च अच्छे से पीस चुके हैं। अब इसी के साथ हमने जो आलू काट के रखे थे उनको भी इसमें डाल देते हैं और इनको भी हम पीस लेंगे। यदि इनको पीसने में दिक्कत हो तो इसमें हम एक चम्मच पानी डाल देंगे। तो मैंने इसमें एक चम्मच पानी डाल दिया है और अब हम इसको फिर से पीस लेंगे। तो आलूओं का मसाला अच्छे से पीस चुका है। अब हम इसे मिक्सिंग बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें हम बाकी के मसाले भी डाल देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, वन फोर्थ चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हमने आलूओं को पीस के लिया है, आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन पूड़ियों के लिए आलू का मसाला एकदम स्मूथ होना चाहिए, इससे पूड़ियाँ एकदम फूली फूली बनेंगी। तो हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें आटा डालेंगे। तो हमने यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा लिया है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाएँगे और इसका टाइट डो लगाकर तैयार कर लेंगे। जिस तरीके से हम पूड़ी के लिए डो बनाते हैं उसी तरीके का डो हमें बनाकर तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं हमने एकदम टाइट डो बना के तैयार किया है। अब इस पर थोड़ा सा तेल लगा देंगे और अब हम इसको ढककर दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छे से फूल जाए। तो रखिए वो दस मिनट हो चुके हैं। आटा भी अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसको थोड़ी देर मसल लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए। तो आप देख सकते हैं आटा अच्छे से स्मूथ हो गया है। अब इसमें से थोड़ा सा आटा लेंगे और इसको इस तरीके से रोल करते हुए इसकी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरीके से, इसी तरीके से हम सारी लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो हमने सारी लोइयाँ बना ली हैं। अब हम इसमें से एक लोई लेंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा आटा इस तरीके से लगा लेंगे। और अब हम इसको बेल लेते हैं। पूड़ी आप अपनी पसंद के अनुसार बड़ी या छोटी बना सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाती हैं।
तो आप देख सकते हैं, मैंने इसको थोड़ा सा मोटा ही बेला है इस तरीके से। अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने तेल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, अब हम पूड़ी को इसमें डाल देते हैं और फ्लेम को हम यहाँ पर मीडियम कर देंगे। पूड़ी जब ऊपर आ जाए तो हम इसके ऊपर इस तरीके से थोड़ा थोड़ा तेल डालते रहेंगे, इसे अच्छे से फूल जाएगी। तो आप देख सकते हैं पूड़ी कितने अच्छे से फूल गई है। आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर के साथ साथ बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना कर रख सकते हैं। तो पूड़ी अच्छे से सिक चुकी है, अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो एकदम फूली फूली और करारी पूड़ी बनके तैयार है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम बाकी की पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमें इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। इस तरीके से एकदम फूली फूली बनेंगी और एकदम करारी करारी बनेंगी। आप इन्हें चटनी, अचार या फिर चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो सारी पूड़ियाँ बनके तैयार हैं। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आप इसे इस तरीके से बनाएँगे तो ये सबको बहुत पसंद आएँगे। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।